लोकसवा चुनाव में शिकस्त के बाद अब आमानवी पार्टी ने दिल्ली विधान सभा चुनावों के लिए कमर कसना शुरू कर दिया है लहाजा पार्टी ने अपने कार करताओं और वॉलेंटियर्स के साथ दिल्ली के पंजावी भाग में मीटिंग की और चुनावी रणनीती का बिगुल फूट दिया किसी ने मोदी जी के नाम पर वोट दिया लेकिन आज दिल्ली की जंता कह रही है कि एक बार छोटा चुनाव आने दो कि आपके काम के ऊपर सारी कसर पूरी करेंगे जितनी कसर इस चुनाव में रह गई सारी कसर अम पूरी करेंगे तो आज से 2020 की तैयारी शुरू और ये 2020 की तैयारी और लड़ाई लड़ेगा कौन यहां जितने लोग बैठें और बहुत सारे लोग आ नहीं पाए होंगे टीम केजरिवाल बनके चुनाव लड़ना है टीम केजरिवाल बनके लोग सभा चुनाव में आमादमी पार्टी की दिल्ली की सातों सीटों पर हार हुई है दो उमीदवारों को छोड़ दें तो बाकी पांच उमीदवार तीसरे नमबर पर रहे कारेकरताओं की साथ संबाद में मुख मंत्री समेट पार्टी के कई पदादिकारी और मंत्री भी मौझूद थे पार्टी ने माना कि वो अपना संदेश दिल्ली की जन्ता तक पहुचाने में सफल नहीं हुई पार्टी ने एलान किया कि अब किसी भी चुनाओं में वो किसी अन्य पार्टी के साथ कड़ बंधन नहीं करेगी जनता का जो विश्वास हमारे उपर है उस विश्वास को कायम करके पूरी तरीके से अपने पक्ष में करके मिसन जो हमारा 2020 का है 15 की तरह ही 20 का इतिहास दोराने के लिए हमको आगे का सफर आज से तै करना है दिल्ली में आम आदमी पार्टी ने बहुत काम किया है इसलिए 2020 में जो दिल्ली का विधान सबा चुनाओ है उसमें हम बिल्कुल आपके साथ कंदे से कंदा मिला कर चलेंगे और 2015 वाले ही परिणाम फिर से आएंगे 2015 में विधान सबा चुनाओ में आम आदमी पार्टी ने दिल्ली की 70 में से 66 सीटों पर जीत दर्ज की थी लेकिन इस बार हालात बदले हुए हैं यही वज़ा है कि 2020 में होने वाले विधान सबा चुनाओं के लिए आम आदमी पार्टी ने अभी से अपने कारकरताओं को सक्री होने का आहुआन किया है लोकसभा चुनावों के परिणाम के बाद अब दिल्ली में आमादीन पार्टी की नजरें 2020 के विधान सभा चुनावों में हैं लेहाजा नारा दिया गया है कि दिल्ली में तो केजरीवाल और आमानी पार्टी ने इससाफ कर दिया है कि इस बार चुनावों में पार्टी दिली सरकार के काम को लेकर जन्ता के सामने जाएगी दिली से कैमरा परसन रश्यूनी के साथ शशांग पठक सुराज एक्स्प्रेस